जय श्री राम, जय bageshwar dham sarkar. दोस्तों, अगर हमारे घर में तुलसी जी सूख जाती है तो हमें क्या करना चाहिए और भूल कर भी हमें क्या नहीं करना चाहिए, ये जानना बहुत ही ज्यादा जरूरी है, क्योंकि हम अज्ञातवश कई ऐसे कार्य हैं जो हम शास्त्र के विरुद्ध कर देते हैं, जिससे हमारा जीवन कभी सुखमय नहीं बीतता है। दोस्तों, सारी जानकारी हम आपको इसी वीडियो में देंगे, लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक करके कमेंट्स में जय जय श्री राम जरूर लिखे। दोस्तों, अब मैं आपको बताती हूँ कि सूखी हुई तुलसी सोने से भी ज्यादा कीमती होती है। उसकी इतनी कीमत होती है कि आपकी पूरी किस्मत को वो बदल सकती है। आज मैं आपको बताऊंगी कि उसका किस प्रकार से आप उपयोग कर सकते हैं। दोस्तों, असल में उसकी क्या उपयोगिता है ये अगर आप जानेंगे तो हैरान हो जाएंगे। और हम क्या-क्या गलतियां करते हैं जिन्हें हमें नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों, तुलसी जी की जो डंडियां हैं उन्हें तोड़कर इकट्ठा कर ले, लेकिन कभी भी उन्हें जलाए नहीं, बल्कि उन्हें आप रख लीजिए अपने पास। अब मैं आपको बताती हूँ कि आपको क्या करना है। तो दोस्तों, जितनी भी आपके पास सूखी हुई डंडियां हैं उनको भूल कर भी नहीं जलाएं और ना ही आप इसको जल में बहाएं, क्योंकि ये बहुत ही ज्यादा उपयोगी है। इन्हें आप इकट्ठा करके अपने पास रखें और आपने जो सूखी हुई डंडियां इकट्ठी करी है उन्हें पीस कर पाउडर बना लीजिए और इसके बाद उस पाउडर में आप थोड़ा सा गोपीचंद पाउडर भी मिला लीजिए। अगर आपके घर में गोपीचंद पाउडर नहीं है तो कोई बात नहीं, आप बाजार से लेकर आ जाइए। उससे तुलसी जी का जो पाउडर है उसमें मिला लीजिए और फिर उसका टीका रोज भगवान हरि विष्णु को लगाए और उनको तिलक करे, क्योंकि ऐसा करने से जन्मों जन्मों की आपकी जो भी कष्ट है वो दूर हो जाते हैं। मेरे साथियों, बहुत ज्यादा चमत्कारी है तुलसी जी की डंडी का ये पाउडर। आप इसे प्रतिदिन लगाइए, भगवान को भी लगाइए और आप चाहे तो आप अपने बच्चों के मस्तक पर भी लगाइए। जिसको ज्यादा गुस्सा आता है, चिड़चिड़ा स्वभाव है, पढ़ाई में मन नहीं लगता है, तो ये जो तिलक है उसे आप जरूर ही लगाइए। दोस्तों, इसके अलावा और भी आप क्या-क्या कर सकते हैं, आगे वीडियो में ध्यान से सुनते हुए चलिए। अगर पाउडर ज्यादा मात्रा में बन जाता है तो उसे आप डिब्बे में भरकर रख लीजिए। भगवान हरि विष्णु के चरणों में आप इसे लगाइए, एक दिन तक उसको आप वहीं लगा रहने दीजिए और उसके बाद में आप इसे किचन में रख दीजिए। इसके बाद रोजाना आधा चम्मच पाउडर ले उसमें शहद मिलाइए और आपके घर के जो भी बुजुर्ग है जिसको किसी रूप से शारीरिक कष्ट है उन्हें आप खिलाइए। पूरे दिन में एक बार खिलाइए। यकीन मानिए दोस्तों, शारीरिक कष्ट, कुंडली का दोष या फिर किसी भी प्रकार का दोष है तो आप उससे पूर्ण रूप से मुक्त हो सकते हैं।
ये तुलसी जी की डंडी का जो चूर्ण है बहुत ही कामगार साबित होता है, इसलिए दोस्तों कभी भी इसे ना फेंकें। अब मैं आपको एक और उपाय बताने जा रही हूँ, इससे भी आप जरूर कीजिएगा। दोस्तों चीजों को समझने की कोशिश कीजिए, क्योंकि इसकी जो ताकत है आप अंदाजा भी नहीं लगा सकते। तो दोस्तों आपको सूखी हुई तुलसी की जो डंडी है उसके छोटे छोटे सात टुकड़े कर ले। फिर इन डंडियों को आप एक साथ मौली धागे से बांध ले और एक मिट्टी के दीपक में रख दीजिए और घी से इस डंडी को पूर्ण रूप से डुबो दीजिए और जो दीपक है उसके अंदर भी आप घी जरूर डालिएगा। उसके बाद इस दीपक को आप शिव जी के मंदिर में जाकर भगवान शिव के चरणों में आप प्रज्वलित करें। दोस्तों जो भी व्यक्ति ऐसा करता है उसके घर में कभी भी सुख संपदा की कभी कोई कमी नहीं होती है। इस चीज को आप ध्यान रखिएगा, आप जरूर इस उपाय को कीजिएगा, जिससे सभी प्रकार के कष्टों से आपको मुक्ति मिल जाएगी। और अगर आप इसे भगवान श्री हरि विष्णु के चरणों में प्रज्वलित करते हैं तो इससे माँ लक्ष्मी तुरंत प्रसन्न होती है, क्योंकि ये भगवान विष्णु को प्रिय है तो माँ लक्ष्मी को भी प्रिय है। इसलिए एक बार तो आप इस चीज को जरूर ध्यान रखिएगा कि कभी भी अपने घर में सूखी हुई डंडियां जो होती है तुलसी जी की, उन्हें फेंके नहीं बल्कि उन्हें इकट्ठा करें। तो मेरे साथियों, वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करके साथ में चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। जय जय श्री राम दोस्तों, धन्यवाद।